दोस्तों स्वागत है आप सभी का apps point में। आज हम बात करने वाले हैं whatsapp status की एक छोटी सी प्रॉब्लम के बारे में। अगर आप whatsapp पर स्टेटस लगा रहे हैं लेकिन आपका स्टेटस आपके दोस्तों को दिखाई नहीं दे रहा है तो आप इसे कैसे ठीक करेंगे, आज की वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास है दो मोबाइल और मैंने ये वाले मोबाइल पर स्टेटस लगा दिया है, तीन मिनट हो चुके हैं लेकिन किसी ने अभी तक इसे देखा नहीं है। आप भी स्टेटस लगा रहे हैं, एक दो घंटे हो जा रहे हैं, फिर भी कोई भी व्यूज नहीं आ रहा है आपके स्टेटस पर, तो आप इसे कैसे ठीक करेंगे? आपका स्टेटस आपके दोस्तों को दिखाई नहीं दे रहा है तो कैसे इसे ठीक करेंगे, आज हम सारी चीजें सीखने वाले हैं। तो वीडियो को यार लाइक कर दो और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर दो ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। ठीक है, तो यहां पर दोस्तों आपसे ही कोई छोटी सी गलती हुई होगी। यहां पर दोस्तों क्या करना है, आपको स्टेटस में आ जाना है और ऊपर यहां पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहां पर एक सेटिंग होती है स्टेटस प्राइवेसी, यानी कि स्टेटस की भी सेटिंग हम कर सकते हैं whatsapp के अंदर। तो यहां पर दोस्तों की तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, माय कॉन्टैक्ट और माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट। तो यहां पर दोस्तों अगर आप क्लिक करेंगे और यहां पर आपने इस तरह से अगर सभी कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर रखा है और यहां पर आपने इसे राइट कर दिया है, यहां पर डन कर दिया है, तो इसका मतलब ये हो गया दोस्तों कि आपने सभी लोगों से अपना स्टेटस को हाइड कर दिया है। आपका स्टेटस किसी को भी दिखाई नहीं देगा, आप चाहे कितना भी स्टेटस लगा दे किसी को भी आपका स्टेटस दिखाई नहीं देगा। तो यहां पर आपको सेटिंग को चेंज करना होगा। यहां पर दोस्तों आपको क्या करना होगा, माय कॉन्टैक्ट पर आपको इसे सेट करना होगा। माय कॉन्टैक्ट पर सेट करने के बाद आप इसे डन पर कर दीजिए। डन पर करने के बाद दोस्तों आपका स्टेटस दूसरे लोगों को दिखाई देगा। यहां पर हम इसे डिलीट कर देते हैं और दूसरा स्टेटस लगाते हैं। तो यहां पर आप देख लीजिए, यहां पर स्टेटस दिखाई देगा। यहां पर मैं अपलोड कर देता हूं स्टेटस को, तो आप देख सकते हैं स्टेटस यहां पर आ चुका है। यहां से हम स्टेटस को देख लेते हैं। स्टेटस को हमने यहां पर देख लिया है। अब यहां पर हम देखते हैं, यहां पर दिखाई दे रहा है किस किसने हमारे स्टेटस को देखा है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहां पर स्टेटस प्राइवेसी सेटिंग में आएंगे तो ये सेटिंग आप कर सकते हैं, माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट। यहां पर दोस्तों आप जिन जिन लोगों को सेलेक्ट करेंगे उन लोगों को यहां पर आपका स्टेटस दिखाई नहीं देगा। अगर आप ऑल सेलेक्ट कर देंगे तो किसी को भी दिखाई नहीं देगा। अगर आप किसी एक बंदे से छुपाना चाहते हैं स्टेटस तो आपको इस तरह से टिक करना है और यहां पर राइट कर देना है और डन कर देना है, तो उस बंदे को आपका स्टेटस दिखाई नहीं देगा। इस तरह से दोस्तों अगर आप चाहते हैं किसी एक बंदे को आपका स्टेटस दिखाई दे, किसी दो बंदे को, तो आपको यहाँ पर जो नीचे वाली सेटिंग है ओनली शेयर विथ, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको उन लोगों को सेलेक्ट कर लेना है जिस जिसको आप अपना whatsapp status दिखाना चाहते हैं। यहाँ पर आपको राइट के निशान पर क्लिक करना है, डन कर देना है। अब जिन लोगों को आपने सेलेक्ट किया है सिर्फ उन्हीं लोगों को आपका whatsapp status दिखाई देगा, दूसरे लोगों को दिखाई नहीं देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप whatsapp में ये सेटिंग कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपकी हेल्प जरूर करेंगे। अगर दोस्तों आप इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल apps point को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए whatsapp Facebook पर। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, बाय।